हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं हम TATVA Chintan IPO के बारे में। TATVA Chintan IPO कल हमारे एक्सचेंजेस पे देखिए आपको लिस्ट होता हुआ देखने को मिलेगा। कल एनएसई बीएसई दोनों पे कल ये स्टॉक लिस्ट होता हुआ देखने को मिलेगा। और जिस तरह से देखिए लगातार GMP चल रही है, डेफिनेटली आप मान के चलिए कल आपका पैसा दो गुना होते होता हुआ आपको देखने को मिलने वाला है। तो इस वीडियो में यही बात करेंगे कि आपको कल TATVA Chintan IPO में करना क्या है, कल कितने पे लिस्ट होता हुआ देखने को मिलेगा जिनको ये आईपीओ मिला है और जिनको नहीं मिला है वो क्या करे, कल इसको ओपन मार्केट से उठाए या फिर इसको अभी अवॉइड करके रखना है। तो आपको पूरा बताऊंगा इसमें कि आपको कल क्या-क्या करना है, कितने पे लिस्ट होता हुआ देखने को मिलेगा, एग्जैक्ट प्राइस आपको बताऊंगा। तो आप वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। दोस्तों चैनल से आप नए जुड़े हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना प्लीज़ मत भूलना। और दोस्तों एक और इंपॉर्टेंट बात फ्रेंड्स, आप चाहे तो हमारे दूसरे चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, Share Bazar. यहाँ पे आपको इंटरेस्टिंग वीडियो आती हुई देखने को मिलती है, केस स्टडीज आती हुई देखने को मिलती है स्टॉक मार्केट के रिलेटेड। दो वीडियोस देखिए मैं अपलोड कर चुका हूँ, एक आईटीसी के ऊपर है और देखिए एक हर्षद मेहता पोर्टफोलियो के ऊपर। तो आप जाके इन वीडियोस को भी चेकआउट कर सकते हैं। चैनल के लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप जाके चेकआउट जरूर करिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और कल एक नया वीडियो आपको आता हुआ देखने को मिलने वाला है। तो दोस्तों चलिए अब बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड जैसे कल आपको पता है कि तारीख आ ही चुकी है जिसमें आपको यहाँ पे कल लिस्ट होता हुआ देखने को मिलेगा TATVA Chintan IPO। काफ़ी लकी लोगों को ही देखिए TATVA Chintan का अलॉटमेंट लगता हुआ देखने को मिला है। लेकिन सबसे बड़ी बात क्या है कि कंपनी का दोस्तों फाइनेंशियल परफॉर्मेंस काफ़ी स्ट्रांग रहा है एंड फाइनेंशियल परफॉर्मेंस के कारण दोस्तों कंपनी को इतना ज़्यादा देखिए सब्सक्रिप्शन मिला। 180 टाइम सब्सक्राइब होना दोस्तों ये छोटी मोटी बात नहीं है। काफ़ी टाइम के बाद देखिए आपको कोई ऐसा आईपीओ आता हुआ देखने को मिला था जो 180 टाइम्स आपको सब्सक्राइब होता हुआ देखने को मिला था। एंड जो सब्सक्रिप्शन हमको देखने को मिला है साफ साफ देखिए शो कर रहा था कि देखिए डिमांड किस तरह है इस कंपनी की मार्केट के अंदर। और कल आपको बिल्कुल आप मान के चलिए आपको 100% से ज़्यादा ही सब्सक्राइब होता हुआ देखने को मिलेगा। इसकी GMP पे अगर मैं आपको दिखाऊं तो फ्रेंड्स साफ साफ GMP हमको शो करती है कि ग्यारह सौ पच्चीस रुपये किसको कहते हैं। आप वन ज़ीरो एट थ्री रुपीज़ का देखिए इसका इशू प्राइस है, वन ज़ीरो एट थ्री में आप ग्यारह सौ पच्चीस तो कम से कम माल कल मान के चलिए। और पिछले कुछ आईपीओस जो लगातार हमको आते हुए देखने को मिले, जितना GMP शो करता है उससे बहुत सारे आईपीओस पाँच से दस परसेंट आपको ऊपर खुलते हुए देखने को मिले। जो सबसे बड़ा एग्जाम्पल Zomato का था, बाईस से तेईस रुपये लिस्टिंग गेन मान के चल रहे थे सब लोग, लेकिन एक सौ पंद्रह रुपये के आसपास वो लिस्ट होता हुआ देखने को मिला। और जो बाईस से तेईस परसेंट की लिस्टिंग की बात कर रहे थे, पैंतीस परसेंट ज़्यादा के ऊपर खुला। तो यही देखिए शो कर रहा है कि आपको साफ-साफ कि GMP तो आपको सिर्फ एक दिशा दिखा रही है, लेकिन इससे ज़्यादा ही ऊपर आपको, अ, जो भी आईपीओ है वो खुलते हुए देखने को मिल रहे हैं। अब सबसे बड़ी बात, क्या हमको कल आईपीओस को होल्ड करना है? देखिए ये बहुत बड़ा मैटर है बिकॉज आपके पास कंपनी जोरदार आई है। याद रखिए जिनको भी आईपीओस लगा है उनके पास कंपनी बहुत ज़्यादा बेहतरीन आई है, इसलिए देखिए आपको इतना ज़्यादा यहाँ पे रिटर्न मिलता हुआ देखने को मिलेगा। हंड्रेड परसेंट रिटर्न बिल्कुल आप मान के चलिए आपको रिटर्न मिलता हुआ देखने को मिलेगा। कह सकते हैं कि मोर देन हंड्रेड परसेंट रिटर्न ही आपको यहाँ पे कल मिलता हुआ देखने को मिलेगा। लेकिन सबसे बड़ी बात, ये कंपनी दोस्तों बहुत ज़्यादा बढ़िया है। कंपनी के फाइनेंशियल परफॉर्मेंस पे आप देखिए सबसे पहले नजर डालेंगे तो फ्रेंड्स कंपनी की फाइनेंशियल परफॉर्मेंस देखिए, लगातार कंपनी की फाइनेंशियल परफॉर्मेंस में आपको यहाँ पे बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। 205 यहाँ पे मिलियन कंपनी का प्रॉफिट था, फिर वो बढ़ के 377 मिलियन आपको होता हुआ देखने को मिला। फिर आप देखिए 522 मिलियन आपको होता हुआ देखने को मिल चुका है। तो लगातार कंपनी साल भर साल आप देखिए यहाँ पे लगातार अपने प्रॉफिट को इंक्रीज करती हुई नजर आ रही है। कंपनी का रेवेन्यू देखिए 2068 मिलियन से 2646 मिलियन, 3062 मिलियन आपको 31 मार्च 2021 तक कंपनी का यहाँ पे रेवेन्यू रहता हुआ देखने को मिला। सबसे बड़ी बात, कंपनी कोविड के टाइम में भी देखिए कंपनी के ऊपर ज़्यादा इफेक्ट पड़ता हुआ देखने को नहीं मिला। कंपनी स्टडी परफॉर्मेंस जिसको हम कहते हैं देखिए वो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। और कंपनी के एसेट्स ये साफ साफ आपको दिखाते हैं कि कंपनी का कारोबार यहाँ पे बिल्कुल भी कम नहीं हुआ है, लगातार बढ़ता जा रहा है। तो सबसे बड़ी बात, इस कंपनी को आप अपने पोर्टफोलियो का हिस्सा बना के रख सकते हैं जिनके पास भी आता है। याद रखिए, देखिए पार्शियल प्रॉफिट बुकिंग भले आप कर लीजिए, जिन लोगों ने अगर सिर्फ लिस्टिंग गेन्स के लिए लगाया है तो डेफिनेटली वो सोल्ड आउट करके चलें, बिकॉज हो सकता है कि इसके बाद प्रॉफिट बुकिंग आ जाए, क्योंकि 100% अगर आपको यहाँ पे प्राइस मिल रही है तो बिल्कुल चांसेस बनते हैं कि शेयर थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुक करे, फिर वापस से देखिए नीचे आके बढ़ना चालू करे। लेकिन जिनको यकीन है, क्योंकि देखिए कंपनी में कोई भी गलती नहीं है, कोई भी दिक्कत दिखती नहीं है, कंपनी का परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। और अगर इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कंपनी का परफॉर्मेंस है तो आपको ही पता है, मुझे पता है कि देखिए शेयर को डेफिनेटली आगे ना पीछे आपको बढ़ता हुआ देखने को मिलेगा, भले आपको लिस्टिंग के बाद थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग आती हुई देखने को मिल जाए 2-3 दिन बाद, तो उससे कोई बड़ा फर्क पड़ेगा नहीं, क्योंकि देखिए कंपनी के परफॉर्मेंस आउटस्टैंडिंग है। कंपनी के प्रमोटर्स का भी देखिए अभी विश्वास है, कंपनी के प्रमोटर्स के पास करीबन 79% होल्डिंग रहेगी देखिए आफ्टर आईपीओ। तो 79% आईपीओ की जो यहाँ पे देखिए उनके पास होल्डिंग्स रहेगी, वो दोस्तों साफ साफ देखिए शो करेगा कि आगे चल के वो क्या कम करते हैं या फिर और बढ़ाते हैं। चांसेस दोस्तों हमेशा आपको देखने को मिलता है कि आईपीओ के बाद आपको देखने को मिलता है कि कोई कम करता नहीं है, थोड़ी देर दिनों तक यहाँ पे रखते हैं सब, और उसके बाद देखिए अलग बात होती है कि थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत करके कम करे या फिर थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत करके बढ़ाए। लेकिन जो हमको साफ साफ यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि यहाँ से ज़्यादा बढ़ोतरी वो करेंगे नहीं, बिकॉज 80% से ज़्यादा तो आप क्या ही रखेंगे अगर आप आईपीओ लाएँ तो। लेकिन सबसे बड़ी बात यहाँ पे क्या है, साफ साफ जो हमको देखने को मिलती है कि कल तगड़ी लिस्टिंग होने वाली है। अब कितने पे लिस्टिंग होगी, सबसे बड़ा क्वेश्चन ये है। तो फ्रेंड्स अब लिस्टिंग कितने पे होगी, देखिए अगर हम एक अनुमान भी लगा के चले तो 1083 आपको इशू प्राइस देखने को मिलता है, 1125 अभी आपको देखिए यहाँ पे कंपनी का GMP चलता हुआ देखने को मिल रहा है, जो करीबन यहाँ पे हो जाता है 2028 के आसपास। ठीक है, आपको यहाँ पे लिस्टिंग मान के चलिए तो 2028 के आसपास अगर यहाँ पे लिस्टिंग होती है तो आप मान के चलिए कल आपको 2000 से प्लस के लेवल्स पे तो ये लिस्ट होता हुआ देखने को मिलेगा। अब एक रेंज होनी चाहिए दोस्तों, रेंज कौन सी होगी? देखिए रेंज सबसे बड़ी जो हमको यहाँ पे दिखती है जहाँ पे ये शेयर कल जाता हुआ देखने को मिलेगा, अगर यहाँ पे साफ साफ भी देखें तो 1125।
रुपये तो आपको अभी कंपनी का ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है और कंपनी की प्राइस 1083 यानी 2028 के आसपास यहाँ पे आईपीओ आपको लिस्ट होता हुआ देखने को मिल सकता है। लेकिन इसके बाद क्या, मुझे लगता है कि देखिए लिस्ट ही होता हुआ देखने को मिलेगा करीबन 2050 के आसपास, क्योंकि देखिए जो यहाँ पे एच एन आई की कॉस्ट आ रही है वो करीबन आठ सौ इक्यावन रुपये तो एच एन आई ही दे रहे हैं। तो ये मुझे लगता है कि कम से कम यहाँ पे आपको जो देखने को मिलेगा कल, हो सकता है कि 2050 से लगाकर 2100 फिर 2070 एक रेंज पकड़ के चलिए, इसके बीच में कल आपको ये लिस्ट होता हुआ देखने को मिल जाएगा। 2050 से लगाकर 2070 के लेवल आपको कल देखने को मिल जाएंगे लिस्टिंग पर। और इसके बाद और बढ़े तो बिल्कुल मैं को, मैं कह सकता हूँ कि देखिए चांसेस 100% है, इसके आगे भी और बढ़ता हुआ देखने को मिल सकता है। तो कल आप मान के चलिए एक क्लोजिंग अगर ये देगा तो इक्कीस सौ रुपये के पार क्लोजिंग आपको कल ये देता हुआ नजर आ सकता है। तो जिनको कल देखिए बेचना है वो इक्कीस सौ रुपये के आसपास अपना टारगेट लगा के चलिए, इक्कीस रुपये बेच के चलिए। लेकिन जिनको नहीं बेचना वो अपना स्टॉप लॉस लगा लीजिएगा कल उन्नीस सौ रुपये, क्योंकि उन्नीस सौ रुपये के स्टॉप लॉस से याद रखिए आपका प्रॉफिट सेव रहेगा, क्योंकि यहाँ पे इतना बढ़िया प्रॉफिट देखिए हमको जाने नहीं देना है। उन्नीस सौ रुपये का एसएल लगा के चलिए, ताकि ये जो एसएल रहेगा ये हमारा एक स्टॉप लॉस तो है ही, लेकिन इससे सबसे बड़ी बात क्या होगी, हमारा प्रॉफिट बचता जाएगा, प्रॉफिट जाएगा नहीं हमारे हाथ से। लेकिन जिन लोगों का लेना है वो भी देखिए इस स्ट्रेटेजी के साथ ही काम करें। जो भी आप प्राइस से ले, जैसे कि आप मान लीजिए आप 2000 की प्राइस से ले तो इसका 5% का आप मान के चलिए यहाँ पे आपने लगा दिया इस पर, अ, स्टॉप लॉस। तो ये स्ट्रेटेजी लगा के चलिए, दिक्कत की कोई बात नहीं है। मुझे लगता है कि बहुत बढ़िया आपको आईपीओ लिस्ट होता हुआ देखने को मिलेगा और ये लॉन्ग टर्म में भी बहुत ही बढ़िया स्टॉक रह सकता है। तो याद रखिए जो पार्शियल प्रॉफिट बुकिंग करना चाहते हैं वो पार्शियल प्रॉफिट बुकिंग करके चले, लेकिन जिन लोगों ने सिर्फ आईपीओ में लिस्टिंग गेन के लिए लगाया था वो कल बिल्कुल यहाँ पे निकल के चल सकते हैं, क्योंकि मार्केट आने वाले दिनों में वॉलेटाइल प्लस रिस्की रह सकता है। तो यहाँ पे गिरावट संभव है आने वाले दिनों में। इस आईपीओ के अंदर गिरावट आती है कि नहीं वो तो देखिए आपको आने वाले दिनों में पता चलेगा, लेकिन कल जिनके पास भी आए वो डेफिनेटली सोच के चले कि आपको कल तगड़े लिस्टिंग गेन होने वाले हैं और कल आपको यहाँ पे बहुत बढ़िया देखिए ये शेयर काम करता हुआ देखने को मिलेगा। तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही था, होप आपको अच्छा लगा होगा। एक और बार आपको देखिए प्राइस बता देता हूँ, रेंज वापस से देखिए आपको बता रहा हूँ लास्ट में, रेंज जो होने वाली कल दोस्तों वो रहेगी 2000 से लगाकर 2075 तक की, यानी इसके बीच में कल आपको ये लिस्ट होता हुआ देखने को मिल जाएगा। मोस्ट प्रोबेबली 2025 के ऊपर ही लिस्ट होता हुआ देखने को मिलेगा। बट जो कल मुझे लगता है कि शेयर आपको जाता हुआ देखने को मिलेगा इक्कीस सौ रुपये के पार जा सकता है। तो 2100 प्लस दोस्तों यहाँ पे कल आपको क्लोजिंग बेसिस में आईपीओ के अंदर देखने को मिल सकते हैं। तो याद रखिए ये रेंज लगा के चलना है, स्टॉप लॉस मेंटेन करना है हमको 1900 का। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। Thank you for watching this video.